Hello students, welcome to PKT educational update channel. और नया ब्लूप्रिंट आ गया है MP board की तरफ से, परंतु क्लास ट्वेल्व के स्टूडेंट को जोर का झटका लग गया है क्योंकि जो रिड्यूस पोर्शन mp board ने हटाया था, जो चैप्टर्स दिए थे वो सब ब्लूप्रिंट में देखे जा रहे हैं और उनके नंबर भी डिवाइडेड हैं। तो क्या कारण है स्टूडेंट्स, इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ, तो पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। काफ़ी दिन से स्टूडेंट्स इस ब्लूप्रिंट का वेट कर रहे थे कि जल्दी से mp board ब्लूप्रिंट जारी कर दे, तो उसके अकॉर्डिंग फिर वो लोग अपनी तैयारी करें। तो ब्लूप्रिंट आ भी गया, class 10th में सब स्टूडेंट खुश भी हैं, पर class 12th में सारे स्टूडेंट्स को ब्लूप्रिंट देखकर मायूसी छा गई क्योंकि इसमें वो पोर्शन आ गया जो mp board की तरफ से रिड्यूस किया गया था। तो स्टूडेंट्स मैं बता दूं कि आप लोगों को कुछ सब्जेक्ट में जो मैथ साइंस है या बायो है या कॉमर्स है, आर्ट्स है, के कुछ सब्जेक्ट में जो है वो एनसीईआरटी की बुक अब फॉलो हो गई है 2018-19 से। तो जो cbse में बुक्स चलती है वो आप लोगों को अब फॉलो की जाती है, वही चलाई जाती है और पेपर भी स्टूडेंट्स उन्हीं एनसीईआरटी बुक से आएगा, रेफरेंस बुक से नहीं आएगा। ये मैं अपने पहले भी वीडियो में बता चुका हूँ। तो अभी cbse ने 30% कोर्स जो है वो काफ़ी पहले ही रिड्यूस कर दिया था और mp board ने क्लास 10 में साइंस और मैथ्स में भी उसी जो रिड्यूस सिलेबस था उसी को जारी किया था, परंतु class 12 में mp board ने अपनी तरफ से कुछ चैप्टर ही हटाकर पूरा कोर्स में से थर्टी परसेंट, थर्टी परसेंट नहीं किया था, बल्कि कुछ पोर्शन हटाया था और वो रिड्यूस सिलेबस जारी कर दिया था। परंतु सही ढंग से देखा जाए तो वो 30% कोर्स रिड्यूस हुआ ही नहीं था। तो अब जो स्टूडेंट्स आप लोग देखेंगे जो ब्लूप्रिंट के अकॉर्डिंग अभी जो नया ब्लूप्रिंट अपडेट किया, इसमें आप जो रिड्यूस पोर्शन देख रहे हैं ये एक्चुअली cbse का ही ब्लूप्रिंट है, cbse का ही रिड्यूस पोर्शन है जो cbse ने काफ़ी पहले जारी कर दिया था। तो mp board को पहले से ही यही सिलेबस प्रोवाइड करवाना था सभी स्टूडेंट्स को, क्योंकि इसमें प्रॉपर 30% कोर्स रिड्यूस हुआ है। और आप यदि इस डिलीट पोर्शन के हिसाब से तैयारी करेंगे तो काफ़ी सिंपल रहेगा, क्योंकि काफ़ी कुछ पार्ट पूरी बुक से हटा है और इसके पहले mp board ने कुछ चैप्टर ही हटाए थे। तो अभी ये हो सकता है कि या तो mp board को कन्फ्यूजन रहा है, क्योंकि पहले जो सिस्टम था वो जुलानिया जी के टाइम काफ़ी चेंजेस हुए थे, तो mp board ने सही ढंग से जारी नहीं कर पाया हो। तो अब हो सकता है कि इस रिड्यूस सिलेबस के हिसाब से ही पेपर जो है वो सेट हो, परंतु अभी थोड़ी सी कन्फ्यूजन की कंडीशन हो सकती है, क्योंकि उस समय स्टूडेंट्स ने काफ़ी ऑब्जेक्शन भी लिया था कि 30% कोर्स पूरी तरह से रिड्यूस नहीं हुआ था कुछ चैप्टर हटाने के बाद। तो ये हो सकता है कि अब जो है class 12th में वापस से जो है वो mp board इस रिड्यूस सिलेबस को जारी करे और नए सिरे से फिर आप लोगों को बोले कि तैयारी करना, और अब जो ब्लूप्रिंट आ गया उसके अकॉर्डिंग आप लोग तैयारी करें। तो इसमें अभी एक दो दिन लग सकते हैं स्टूडेंट्स mp board की तरफ से क्लियर करने में, अलग से जो है वो रिड्यूस सिलेबस की लिस्ट फिर से डालेगा, वैसे इसमें ब्लूप्रिंट में डाल दिए। तो मेरा ये सोचना है कि यदि आप इस रिड्यूस सिलेबस को देखेंगे जो काफ़ी पहले एनसीईआरटी की बुक में cbse की तरफ से किया गया है, तो ये काफ़ी सिंपल है। आप लोग इससे तैयारी करेंगे तो पूरी बुक में काफ़ी पार्ट जो है वो कम हो चुके हैं और आप लोगों को काफ़ी हेल्प मिलेगी। परंतु यदि आपने पहले के रिड्यूस सिलेबस के हिसाब से तैयारी कर ली है तो हो सकता है कि MP board या तो फिर से उसको जारी कर दे, परंतु अभी हो सकता है कि काफ़ी कन्फ्यूजन में ये फैसला लिया गया हो या भूल हो गई हो, मिस्टेक हो गई हो MP board की तरफ से। पर यदि यही पोर्शन रखा जाता है तो काफ़ी हेल्पफुल रहेगा आप लोगों के लिए। आप लोग मुझे कमेंट में मैसेज करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये जो रिड्यूस पोर्शन नया दिख रहा है इससे आप सेटिस्फाई हैं या नहीं हैं, या जो पहले चैप्टर्स हटाए थे वो ही ठीक है। तो बाकी यदि ऐसा कुछ होता है तो MP board एक दो दिन में फिर अपनी नई गाइडलाइन रिड्यूस सिलेबस को लेके जारी कर देगा। तो अभी घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप लोग अपनी तैयारी करिए और एक दो दिन का वेट करिए। और यदि स्टूडेंट्स यही रिड्यूस सिलेबस रहता है तो आप लोगों को घबराने की ज़रा भी बात नहीं है, क्योंकि बहुत ही सिंपल है। मैं इस पर अलग-अलग सब्जेक्ट के वीडियो बनाकर आप लोगों को ला दूंगा, जिससे आपको पता लग जाए कि पूरी बुक में क्या-क्या पार्ट डिलीट हुए हैं। तो आप चैनल से जुड़े रहिए ताकि आप लोगों को सारी इन्फॉर्मेशन एग्जाम से रिलेटेड मिल सके। Thank you, thank you so much.